हाय गाइज, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ बिना सिलाई मशीन के, बिना कट किए सात ऐसे अमेजिंग ideas जो आपके घर को करे ऑर्गेनाइज और आपके कामों को करे आसान और वेस्ट पड़ी चीज़ें जो है वो भी यूज हो जाएंगी। तो देखिए, एक मैंने लिया है इस तरीके से जो चाय के कप आते हैं वो वाला मैंने एक बॉक्स लिया है और सारे कप मैंने निकाल लिए हैं क्योंकि वो तो हमको यूज करने हैं। अब खाली बॉक्स का देखिए हम करेंगे कुछ इस तरीके से यूज। मैंने एक डब्बे के अंदर भर रखी हैं छोटी छोटी चीज़ें, कुछ बटन है, कुछ लेसें हैं छोटी छोटी और कुछ रनर वगैरह है, कुछ हुक वगैरह है। इस तरीके का सामान है, डब्बे में भर रखा है। जब भी मेरे को कोई सामान चाहिए तो मुझे इस तरीके से बिखेरना पड़ता है सारा सामान। लेकिन देखिए हम इसको organiser बनाएंगे और इस तरीके से देखिए अलग-अलग इसमें छह खंड हैं तो अलग-अलग देखिए हम इस तरीके से इसके अंदर सामान भर लेंगे। एक के अंदर मैंने बटन डाल दिए हैं सारे, ये देखिए अलग-अलग बटन है सारे। और इसके अंदर भी बटन है जो मार्केट से खरीदे हुए हैं, फैंसी बटन है। तो देखिए इस तरीके से डाल देंगे। और ये बटन जो है मेरे पास चार पांच तरह के हैं अलग-अलग। तो इस तरीके से जो है मैं एक के अंदर ही भर दूंगी क्योंकि जब मुझे चाहिएंगे तो बटन तो आराम से दिख ही जाएंगे इसके अंदर। तो देखिए काफ़ी ज़्यादा स्पेस होता है इसके अंदर, आपके बटन खूब सारे आ जाएंगे इसके अंदर। और इसको जो है हम ऐसे ही कचरा समझकर फेंक देते हैं, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा काम का होता है गाइस। इसकी इस तरीके के जो भी बॉक्स आते हैं मेरे घर में, मैं तो एक को भी नहीं फेंकती हूँ और इस तरीके से कुछ ना कुछ उसके अंदर जो है सामान डाल के ऑर्गेनाइज कर लेती हूँ चीज़ों को। तो देखिए ये हुक है, तो इनको देखिए इस तरीके से अलग-अलग कर लेंगे दो लेयर में। और ये देखिए इजीली आ गए इस तरीके से। आप देख सकते हो किस तरीके से छोटी-छोटी चीज़ें इसके अंदर ऑर्गेनाइज हो जाती हैं। और इस तरीके से मेरे पास दो बॉक्स थे तो दोनों को मैंने इस तरीके से सेट कर लिया। अब देखिए ढक्कन लगा के कहीं पर भी रख देंगे और जब भी चाहिएगा हमको सामान तो इजीली हमको मिल जाएगा। फटाक से ढक्कन को हटाएंगे और हमको अलग से दिख जाएगा कि कौन सा सामान कहाँ पर रखा हुआ है। और चीज़ें भी ऑर्गेनाइज हो जाएंगी, इस तरीके से बिखरी हुई नहीं रहेंगी और दिखने में भी सुंदर लगेंगी। तो इस तरीके से जो है आप इन चीज़ों को जो है खाली बॉक्स को इस तरीके से यूज कर सकते हो। नेक्स्ट idea के लिए मैंने ली है एक purani saree और एक साड़ी के दो पीस बना लिए हैं और फिर उसको मैंने डबल फोल्ड कर लिया है इस तरीके से। और अब देखिए डबल फोल्ड में ले रखा है इसको मैंने। और अब देखिए हमको बीच का सेंटर निकालना है इसका यहाँ से, तो इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे एक बार और फिर यहाँ से पकड़ लेंगे तो यहाँ से बीच का सेंटर आ जाएगा इस तरीके से। आप चाहो तो मार्किंग भी कर सकते हो, लेकिन मैंने हाथ से पकड़ रखा है। फिर देखिए एक पल्लू को इधर से इस तरफ करेंगे और एक को इस तरफ करेंगे, तो सेंटर में हमको इस तरीके से इसको जो है सेट कर लेना है यहाँ से। और अब देखिए मैंने एक सुई धागा लिया है और धागा हमने फोर फोल्ड डाल लिया इसके अंदर। और अब देखिए हमको ज़्यादा बारीक सिलाई करने की ज़रूरत नहीं है, न ज़्यादा बड़ी करेंगे न ज़्यादा बारीक करेंगे। और इसमें जो है मीडियम साइज की सिलाई करते हुए जो है इसको हम यहाँ से सील लेंगे। तो इस तरीके से जो है हाथ से ही मैंने इसको सील के जो है यहाँ से कंप्लीट कर लिया है।
आप देख सकते हो सिलाई भी दिख रही है कि मैंने कितनी बड़ी ली है इसमें। लगभग एक एक इंच की दूरी से मैंने इस सिलाई को लिया है यहाँ पर। और यहाँ पर लॉक करके धागे को जो है निकाल लेंगे सुई को। अब जो है हमको देखिए कॉर्नर को बाहर निकालते हुए अच्छे से फिर इसको सीधा कर लेना है यहाँ से। और पलट कर हम इसको देखिए दूसरी साइड करेंगे इस तरी, इस तरीके से। अब ऊपर से सेट कर लेंगे इसको। ऊपर से सेट करने के बाद देखिए यहाँ से कुछ इस तरीके से हमको अंदर की साइड दबाना है पाँच इंच के लगभग यहाँ से। और इधर की साइड भी सेम तरीके से दबाना है इसको। और अब देखिए एक हैंगर लेंगे और हैंगर हमारा मजबूत होना चाहिए और इसको नीचे की तरफ रखेंगे और इस तरीके से देखिए चार पाँच इंच ऊपर की तरफ साड़ी को कर देंगे यहाँ से। और यहाँ से भी देखिए हम इसको जो है हाथ से बड़ी बड़ी सिलाइयाँ लगा देंगे और धागा हमको मजबूत लेना फिर से यहाँ पर इजीली जो है सिलाई हो जाएगी। आप देख रहे हो छोटी सुई से ही मैं सिलाई लगा रही हूँ यहाँ पर। तो अच्छे से पक्का करते हुए हम इस सिलाई को लगाएंगे। लास्ट में फिर से इसको जो है हम लॉक करके धागे को यहाँ से हटा लेंगे सुई को। तो गाइज वेस्ट पड़ी हमारी साड़ी जो है उसका यूज हो गया है आज और बहुत ही कमाल की चीज़ बनकर ये तैयार हो गई है। तो देखिए इसके अंदर हम इस तरीके से अपने ब्लैंकेट को स्टोर कर देंगे यहाँ पर। आप चाहो तो इसमें पहनने के कपड़े भी डाल सकते हो, कुछ भी आप इसमें कपड़े डाल सकते हो और देख सकते हो इसका फाइनल लुक। ऊपर आपको इसको जो है कहीं पर भी हैंग कर सकते हो इस तरीके से। और कितना प्यारा जो है इसका लुक आया है आप देख सकते हो। और एक साड़ी से आपके चार organiser बन जाएंगे इस तरीके के। नेक्स्ट idea के लिए मैंने एक स्वेटर लिया है और इस स्वेटर को नहीं कट करना है, कहीं से नहीं सिलने की ज़रूरत है। जस्ट इसकी इस तरीके से स्लीव्स को अंदर निकालेंगे और इस तरफ कर देंगे और दूसरी स्लीव्स को इस तरफ निकालेंगे और दूसरी तरफ कर देंगे इस स्लीव्स को यहाँ पर इस तरीके से। अब देखिए इसको इस तरफ करूंगी और मैंने एक पीलो लिया है और इसको देखिए इस तरफ इस तरीके से डाल लेंगे। गाइस क्या होता है सर्दियों में जो है ठंड में हमको पिलो जो होते हैं वो बहुत ही ठंडे लगते हैं। चादर तो हम गर्म बिछा लेते हैं लेकिन पिलो कवर होते हैं वो बहुत ही ठंडे होते हैं। तो आप इस तरीके से जो अपनी पुरानी स्वेटर का यूज करके अपने पिलो को भी गर्म बना सकते हो, गर्म पिलो कवर बना सकते हो इस तरीके से। और वेस्ट पड़ी स्वेटर भी जो है वो भी आपकी यूज हो जाएंगी इस तरीके से। आप चाहो तो हाथ से अंदर की साइड इसमें यहाँ पर स्लीव्स के यहाँ पर सिलाई लगा सकते हो, लेकिन मुझे कोई आवश्यकता नहीं लग रही है, कहीं नहीं निकलने वाली है ये। तो इस तरीके से आप अपने पुराने स्वेटर का यूज कर सकते हो।
नेक्स्ट आइडिया में देखिए हम पुरानी स्वेटर का ही यूज करेंगे और इस स्वेटर को हम देखिए, इसी स्वेटर को मैंने वापस यूज करके मैं आपको बता रही हूँ। तो इसको देखिए क्या होता है गाइस, इस तरीके की जो चेयर होती है उसके अंदर हमें पीछे की साइड जो है आ, कवर लगाना होता है, मतलब इसको कवर करना होता है यहाँ से। तो इस तरीके से हम अपनी स्वेटर से ही इसको कवर कर लेंगे। यहाँ पर टॉवेल डालते हैं तो बार बार अगर घर में छोटे बच्चे हैं तो बार बार वो बच्चे उसको खींचते रहते हैं और बार बार वो गिरता रहता है। लेकिन इस तरीके से जो आप अपनी पुराने स्वेटर का यूज कर सकते हो इसमें। और आप देख सकते हो यहाँ से कुछ इस तरीके से दबा देंगे और इसका लुक आप देख सकते हो इस तरीके से, बिल्कुल भी गंदा नहीं लगेगा। तो इस तरीके से आप अपनी चेयर को जो है पीछे से कवर कर सकते हो। नेक्स्ट आइडिया के लिए फिर से मैंने पुरानी स्वेटर ही ली है और इसको देखिए यहाँ से इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसको फोर फोल्ड कर लेंगे। फोर फोल्ड करने के बाद इस तरफ पलट लेंगे इसको। और अब मैंने सुई धागा लिया है और बड़ी बड़ी इसके अंदर सिलाइयाँ लगा देंगे। सेम कलर का धागा ले लिया है मैंने और इसके अंदर बड़ी बड़ी सिलाइयाँ लगा रही हूँ मैं इस तरीके से। और दो तीन सिलाइयाँ लगा लेंगे लंबी लंबी इसके अंदर हम इस तरीके से। ये देखिए ये ये वाला आइडिया उनके लिए है जो ज़्यादा मेहनत नहीं करना चाहते हैं और फटाफट से कुछ बनाना चाहते हैं। तो देखिए आप इस तरीके से जो है आ, पायदान बना सकते हो, इसको अपने अपने बाथरूम के बाहर डाल सकते हो। खूब सारा पानी सोख लेगा, ये सॉफ्ट होता है, बिल्कुल ही सॉफ्ट बना है और फटाफट से ये हमारा पायदान बनकर रेडी हो जाता है। नेक्स्ट आइडिया के लिए मैंने लिया है यहाँ पर पिलो कवर। और देखिए पिलो कवर को आ, क्या होता है गाइज, पिलो कवर तो हमारे घर में बहुत सारे होते हैं क्योंकि चादर फट जाती है, पिलो कवर नहीं फटते हैं। तो उनको आप किस तरीके से यूज कर सकते हो। देखिए इस तरीके से जो ब्लैंकेट होती है हमारे पास, सभी के घरों में इस तरीके की ब्लैंकेट होती हैं, तो उसको देखिए इस तरीके से फोल्ड करेंगे सेम साइज से जिस साइज का हमारा पिलो कवर है, और इसके अंदर इस तरीके से हम तीन चार कंबल डाल देंगे। तो इससे क्या होगा, एक तो हमारी कंबल है वो भी ऑर्गेनाइज हो जाएंगी और दूसरा जो है हमारे पिलो भी जो है रेडी हो जाएगा। क्या होता है गाइस, जब घर में मेहमान आते हैं तो हमको पिलो कवर की आवश्यकता हो जाती है एक्स्ट्रा में, तो ज़्यादा हम जो है घर में सामान को भी नहीं भर के रखना चाहते हैं। तो ऐसे में आप फटाफट से इस तरीके का जो है पिलो तैयार कर सकते हो और इससे जो है आपका घर भी ऑर्गेनाइज रहेगा क्योंकि सारी कंबल जो है आप इस तरीके से दो तीन पिलो के अंदर डाल के रख सकते हो और जब भी आपको ज़रूरत हो तो आप इसको निकाल सकते हो। तो गाइज ये वाला आइडिया आपको कैसा लगा बताना ज़रूर। नेक्स्ट आइडिया के लिए देखिए मैंने एक मैंने खोल बनाई है और ये मैंने छोटे छोटे कपड़ों से बनाकर तैयार की है। और इसके अंदर देखिए हम कुछ इस तरीके से ब्लैंकेट को ही डालेंगे, जो पतली वाली कंबल होती है वो इसके अंदर डाल देंगे और चार से पांच कंबल इसके अंदर डाल देंगे इस तरीके से।
और इससे क्या होगा, हमारी जो कंबल पड़ी है वो भी ऑर्गेनाइज हो जाएंगी और ये हमारे रोज़ काम में आने वाली चीज़ बनकर तैयार हो जाएगी। तो इस खोल के मैंने चैन लगा रखी है और इसको देखिए इस तरीके से पलट कर सीधा कर लेंगे। अगर आप ये खोल घर पर बनाना चाहते हो तो इसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप बना सकते हो किसी भी कपड़े से, और वरना ये मार्केट में भी खोल इजीली मिल जाती हैं। और फिर देखिए चैन को बंद कर देंगे तो ये खूबसूरत सी हमारी रजाई बनकर तैयार हो जाती है। जब हमको पतली कंबल चाहिएगी तो निकाल लेंगे इसके अंदर से, और हमको जो है कंबल स्टोर करने का झंझट जो था हमारा वो भी ख़त्म हो जाता है। तो इस तरीके से गाइज मैंने आज आपके साथ सा-, सात आइडियाज़ जो है शेयर किए हैं। तो कमेंट बॉक्स में बताना ज़रूर कौन सा आइडिया जो है आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा है। मैं उम्मीद करती हूँ आपको सभी आइडियाज़ जो है ज़रूर पसंद आए होंगे। पसंद आए हों तो लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, बाय।